नमस्कार दोस्तों, रेलवे आम यात्रियों की किस तरह से सेवा कर रहा है, इसके दो उदाहरण हम आपको बता रहे हैं। देखने में तो यह काफ़ी छोटे लगते हैं क्योंकि यह छोटे शहरों से संबंधित है, परंतु इनके बड़े मायने हैं। आने वाले समय में किसी भी दूसरे स्टेशन के साथ भी ऐसा हो सकता है। पहली बात करते हैं हम शुजालपुर स्टेशन, जो कि मेरा गृहनगर है। यहाँ पर ओवरनाइट एक्सप्रेस का स्टॉपेज पिछले साल 21 सितंबर को किया गया। प्रायोगिक स्टॉपेज छः महीने के लिए किया गया था, तो उम्मीद की जा रही थी कि जो राजस्व की प्राप्ति है उसके आधार पर आने वाले समय में यह स्टॉपेज बहाल भी रह सकता है। बड़ी संख्या में लोग इसमें एक दिन पहले ही रिजर्वेशन कराते हैं इंदौर से शुजालपुर या आगे के लिए। तो यहाँ के लोगों ने जब सुबह रिजर्वेशन करने के लिए आईआरसीटीसी साइट खोली, तब उन्हें यह स्टॉपेज शुजालपुर से हटा हुआ दिखा, यानी कि ट्रेन बेरछा से सीधे कालापीपल रुकती हुई उस आईआरसीटीसी ऐप में दिखाई दी। आनन फानन में मेरे पास में सूचना इसके बारे में आई। मैंने अपने स्तर पर पड़ताल की, पीएमपीजी पोर्टल पर इसके बारे में शिकायत दर्ज की। साथ ही जो अन्य मित्र थे उनके द्वारा भी वहाँ पर शिकायत करने के लिए कहा गया। और दोपहर बाद ही मेरे पास में रतलाम से फ़ोन आया कि वह टेक्निकल त्रुटि थी, क्योंकि छः महीने इसके पूरे हो गए थे और जो स्टॉपेज था वह केवल उसी तारीख तक वहाँ पर आईआरसीटीसी ऐप में फीड था, उसको अब आगे बढ़ा दिया गया है क्योंकि रेलवे बोर्ड से अभी स्टॉपेज हटाने के लिए कोई आदेश नहीं आए हैं। तो शाम को छः सात बजे के करीब में वह स्टॉपेज फिर से आईआरसीटीसी ऐप में दिखाने लगा। लेकिन यह एक छोटी सी बात नज़र आती है, परंतु रेलवे की संवेदनशीलता इस मामले में दिखती है कि उन लोगों को जो राजस्व के अलावा कुछ भी मंजूर नहीं है, वो लोग केवल अपना पैसा चाहते हैं। इसी की बानगी एक बार और देखने को मिली। हमारे शुजालपुर का जिला मुख्यालय शाजापुर लगता है। वहाँ पर हाल ही में तेरह तारीख को अहमदाबाद वाराणसी साबरमती एक्सप्रेस का स्टॉपेज लंबे समय के बाद में फिर से बहाल हुआ था। इससे पूर्व अहमदाबाद दरभंगा साबरमती गाड़ी का स्टॉपेज वहाँ पर बहाल हो चुका था। तो जो स्टॉपेज बहाल हुआ उसको रेलवे ने केवल एक हफ्ते बाद ही हटा दिया। यह एक बहुत ही भद्दा मजाक रेलवे के द्वारा किया गया है। साथ ही लोगों के द्वारा अपनी भड़ास सोशल मीडिया सहित विभिन्न प्लेटफार्मों पर निकाली जा रही है कि जब रेलवे को यहाँ पर उक्त ट्रेन का स्टॉप नहीं देना था तो यह जो नाटक किया गया सात दिन स्टॉप देने का, यह क्यों किया गया और इससे जनता की बहुत भावना आहत हुई है। शाजापुर हमारे ज़िले का काफ़ी महत्वपूर्ण स्टेशन है। यहाँ से मक्सी गुना सेक्शन गुजरता है और कई शहरों के लिए यहाँ से ट्रेनें हैं, लेकिन उनके स्टॉपेज ना होने से लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
कोरोना काल के पूर्व यहाँ पर बहुत सारी ट्रेनों के स्टॉपेज थे, लेकिन रेलवे के द्वारा बहुत सारे स्टेशनों से स्टॉपेज हटाए जाने की जो ज़ीरो बेस्ड टाइम टेबल की नीति थी, उसके अनुरूप यहाँ से भी कई महत्वपूर्ण ट्रेनों के स्टॉपेज हटा दिए। उनमें से कुछ ट्रेनों के स्टॉपेज वापस बहाल कर दिए गए, लेकिन अभी भी बहुत सारी ट्रेनें यहाँ से बिना रुके निकल जाती है। ऐसे में क्षेत्र की जनता काफ़ी निराश है, क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों से भी वे काफ़ी उम्मीद लगाते हैं, लेकिन फौरी राहत उन्हें केवल जो अहमदाबाद दरभंगा गाड़ी है उसके स्टॉपेज के रूप में मिली है। और जो रेलवे ने मजाक किया है, सात दिन अहमदाबाद वाराणसी गाड़ी रोकी, उसके पश्चात में फिर से स्टॉपेज हटा दिया, तो यह समझ से परे है। बहरहाल क्षेत्र की जनता काफ़ी नाराज़ है और क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों से सवाल कर रही है। जनप्रतिनिधि भी अपनी ओर से वापस डैमेज कंट्रोल में लग गए हैं। देखते हैं उक्त स्टॉपेज का क्या होता है। वैसा ही हमारे शुजालपुर के साथ में भी मजाक रेलवे के द्वारा किया गया है। तीन मार्च को हमारे रेल राज्य मंत्री श्रीमती दर्शना जरदोश जी के द्वारा ट्विटर पर ट्वीट किया गया कि शुजालपुर में कोलकाता अहमदाबाद गाड़ी का स्टॉपेज फिर से बहाल किया जा रहा है। हमने उसके बाबत खुशियां भी मनाना शुरू कर दी। विभिन्न सोशल मीडिया गलियारों में इसके बाबत मैसेज भी प्रसारित हुए कि फिर से स्टॉपेज मिल रहा है। थोड़े समय बाद अन्य ट्रेनों के स्टॉपेज की जो विज्ञप्ति थी वह प्रकाशित हो गई, लेकिन इस ट्रेन के शुजालपुर स्टॉपेज के बारे में कोई भी बात नहीं कही गई। हमारे द्वारा पीएमपीजी पोर्टल से पूछा गया कि आखिरकार जब रेल मंत्री जी के द्वारा खुद यह ट्वीट किया गया है तो अब तक स्टॉप क्यों नहीं हुआ, तो उनके द्वारा बताया गया कि अभी तक रेलवे बोर्ड का जो आदेश होता है वह नहीं निकाला गया है। तो यह एक और अन्य उदाहरण हमारे शुजालपुर के साथ में किस तरह से भावनाओं के साथ खेला जा रहा है उसकी और रेलवे का रवैया दिखाता है। छोटे-छोटे यह उदाहरण है, लेकिन ऐसी बहुत सारी बातें होती हैं जो जनता को पता नहीं चल पाती है और कहीं ना कहीं वह दब के रह जाती है, इसलिए हम यह बात आप सबके सामने उठा रहे हैं। सीहोर स्टेशन भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्टेशन है, उसके साथ भी रेलवे के द्वारा सौतेला बर्ताव किया जा रहा है। प्रसिद्ध संत श्री प्रदीप मिश्रा जी का वहाँ पर आश्रम स्थित है। देश विदेश की जनता वहाँ आना जाना करती है, लेकिन गिनी चुनी ट्रेनों के ही वहाँ पर स्टॉपेज हैं। ऐसे में वहाँ की जनता भी काफ़ी नाराज़ केंद्र सरकार से दिखाई दे रही। आम जनता को राहत देने की बजाय उनका पूरा फोकस वातानुकूलित श्रेणी की वंदे भारत गाड़ी को प्रमोट करने में दिखाई दे रहा है। जगह जगह पर उस ट्रेन के बारे में सरकारी ट्वीट और जो पूरी लॉबिंग की जा रही है। अच्छी बात है कि ऐसी ट्रेनें चलें जो हमारे देश का जो स्तर है वह ऊंचा दिखाए, लेकिन आम लोगों का क्या, जनता आज भी भीड़ में यात्रा करने को मंजूर है।
छोटे छोटे स्टेशनों से स्टॉपेज हटा लिए गए हैं। पुनर्बहाली के लिए उन्हें राजस्व के नाम पर मना किया जा रहा है। ट्रेनें बढ़ाने से विभिन्न जोन आनाकानी कर रहे हैं, क्योंकि एक दूसरे से टकराव उनके जो हित हैं वह टकरा रहे हैं। ऐसे में आम जनता को तो नुकसान हो रहा है। तो इस बारे में सोचने की भी ज़रूरत है, क्योंकि जनप्रतिनिधियों की जो बातें हैं उनकी भी सुनवाई केवल दिखावे के तौर पर ही अधिकारियों के द्वारा की जाती है। उन पर ठोस कार्यवाही नहीं होती है या होती है तो यह जो शाजापुर में दिखाई दिया है नज़ारा, इस तरह की कार्यवाही वहाँ पर दिखावे के तौर पर की जाती है। थोड़े दिन की राहत, उसके पश्चात में स्टॉपेज या सुविधा हटा ली जाती है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं क्षेत्र में व्याप्त हैं जिनको हम समय समय पर उठाते रहे हैं। इस बारे में आप अपनी राय हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। आप सभी का धन्यवाद।